जय हिंद दोस्तों, आइए दोस्तों, आप सभी का फिर से एक नए वीडियो पर स्वागत है। चलिए दोस्तों, आज हम आप लोगों को बताने वाले हैं कि फाइव मंथ्स यानी पाँच महीने आप लोगों को सेल्फ स्टडी कैसे करना चाहिए, जिससे आपका जो मार्क्स है वो 95 परसेंट मार्क्स आराम से प्राप्त हो जाए, यानी कि साढ़े चार सौ प्लस नंबर। जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी क्लास टेंथ या ट्वेल्थ के स्टूडेंट हैं और 2025 में अगर आप लोग एग्जाम देने वाले हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफी महत्वपूर्ण है, क्योंकि आपके पास जो समय है यानी कि टोटल समय पाँच महीने हैं और ये पाँच महीने अगर आप इस तरह से सेल्फ स्टडी करते हैं तो आपका परसेंटेज जो है 95 प्लस स्कोर कर जाएगा। जी हाँ दोस्तों, आज हम बताने वाले हैं सेल्फ स्टडी के बारे में। बिल्कुल जो स्टूडेंट कहते हैं कि गुरुजी सेल्फ स्टडी कैसे किया जाता है, तो आज हम आपको पूरे डिटेल में चर्चा करेंगे कि सेल्फ स्टडी करने का एकदम जो सही तरीका है वो आपका क्या है। तो जैसा कि आप देख रहे हैं आपके सामने दिया गया है, आपको सारा से हम बता ही देते हैं, एक ही लाइन में क्लियर हो जाएगा। चलिए तो सबसे पहले थोड़ा पेन पेंसिल ले लें। अब देखिए यहाँ पर ये दिया गया है फाइव मंथ्स और आप सभी देख सकते हैं कि टोटल जो है ना आपके पास पांच ही महीने हैं। यही मानकर चलिए, ज्यादा समय है नहीं जो आप लोग सोच रहे हैं कि आप बाद में पढ़ाई करेंगे उसके बाद सेल्फ स्टडी, तब तक आपका एग्जाम समाप्त हो जाएगा। ये बहुत ही महत्वपूर्ण समय भी है और ये वीडियो भी काफी इंपॉर्टेंट है, तो जरूर देखकर जाइएगा, क्योंकि सेल्फ स्टडी अगर नहीं करते हैं तो आपका 95% परसेंटेज जो मार्क्स का सपना है ना वो कभी पूरा नहीं होगा। जी हाँ, आराम से मुस्कुराते हुए हंसते हुए अभी भी समय है, थोड़ा मन को शांत करके इस तरह से सेल्फ स्टडी कर लीजिए। देखिए अगर आप भी क्लास टेंथ या ट्वेल्थ के स्टूडेंट हैं और 2025 में एग्जाम देने वाले हैं फाइनल बोर्ड एग्जाम, तो जरूर देखिए ये वीडियो आप ही लोगों के लिए है, ठीक है। देखिए सेल्फ स्टडी कैसे करें, तो जो हमारा थीम रहेगा वो क्या है, सेल्फ स्टडी के बारे में। सेल्फ स्टडी कैसे किया जाता है और बिल्कुल करने का जो सही तरीका है वो आपका क्या है, उसके बारे में चर्चा करेंगे। सेल्फ स्टडी यानी कि खुद से पढ़ने का एक सही तरीका, पढ़ाई हर कोई करता है, आगे हम चर्चा करने वाले हैं कि कैसे कैसे पढ़ना है। और ये 95% मार्क्स जो है ना ये आप लोग आराम से अचीव करेंगे। उसके लिए देखिए आपके पास समय जो है वो है अगस्त से लेकर दिसंबर तक। अगर आप लोग थोड़ा भी कैलकुलेशन अगर आपका सही है तो निश्चित रूप से जोड़ सकते हैं, अगस्त से दिसंबर यानी टोटल अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, यानी पांच महीने हैं। एक महीना आप छोड़ दीजिए, जनवरी आपका जो है इधर उधर में निकल जाता है। क्यों? उसमें थोड़ा आपको कुछ पढ़ाई इस तरह से करना होता है, मटेरियल को देखना होता है, नहीं उसमें पढ़ना नहीं है, पढ़ा हुआ चीज को रिवीजन करना है। क्लियर है ना? तो कहने का मतलब यहाँ पर जो दिया गया है, ये दिया गया है कि ऐसे टॉपर पढ़ते हैं। टॉपर कैसे पढ़ते हैं ये आप देख सकते हैं। ये जो आपके सामने दिया गया है ना, ये जो है ना साजिया परवीन है, और ये मेरे हिसाब से आ, क्या है इसका नाम, ये भी देख लीजिए चार सौ छियासी अंक प्राप्त की है, ये चार सौ नवासी अंक और ये आपका चार सौ अठासी अंक, ठीक है। तो ये तीनों टॉपर हैं और इसी तरह से आपका भी फोटो लगेगा। तो निश्चित रूप से ये सेल्फ स्टडी कैसे किया जाता है उसके बारे में हम समझने वाले हैं। तो जितने भी 10th और 12th के स्टूडेंट हैं जरूर देखिए। पहला देखिए, अगर सेल्फ स्टडी करना चाहते हैं तो जो जेन्युइन तरीका है, जो सबके लिए जरूरी है वही हम बताएंगे, फालतू का इधर उधर करना ज्यादा नहीं है, ठीक है। देखिए सबसे पहले अगर सेल्फ स्टडी करते हैं तो एक टारगेट चुन लें, बिल्कुल दोस्तों, क्योंकि बिना टारगेट चुने आप लोग क्या पढ़ेंगे पहले तो ये डिसाइड कर लीजिए। एक टारगेट आप लोग डिसाइड कर लीजिए कि गुरुजी हमको सेल्फ स्टडी तो करना ही है, सेल्फ स्टडी तो करना ही है, उसके साथ साथ क्या करना है, उसके साथ एक टारगेट लेकर चलना है कि मेरा जो मार्क्स रहेगा वो कितना रहेगा, वो मेरा मार्क्स जो रहेगा 95% कह लीजिए या आप साढ़े चार सौ प्लस कह लीजिए, मोटा मोटी ये मानकर हम चलते हैं। तो ये आपका टारगेट होना चाहिए। और हाँ, टारगेट में ये भी आपका होना चाहिए कि यानी कि आपके पास जो समय है सितंबर टू सितंबर टू आपका क्या हो जाएगा दिसंबर, यानी ये भी आपका एक टारगेट में होना चाहिए। अब ऐसा नहीं कि टारगेट तो बना लेते हैं पढ़ाई नहीं करते हैं तो फिर गलत बात है। एक टारगेट लें, अभी डिसाइड कर लें कि अब जो समय है ना ये सितंबर से जुलाई तो खत्म ही होने वाला है, आप लोग तो देखते देखते समय बर्बाद कर देते हैं, तो उससे अच्छा है कि सितंबर से दिसंबर ले लीजिए, पांच महीने जमकर मेहनत करना है, ये चीज आप लोग माइंड सेट कर ले। टारगेट नहीं रहेगा तो फिर आप लोग नहीं पढ़ पाइएगा। टारगेट बनाना जरूरी है कि सेल्फ स्टडी करना है, ठीक है, और इस तरह से पांच महीने तैयारी करना है मार्क्स बेहतर आ जाए, ये चीज आप लोग को पहले डिसाइड करना होगा, ठीक है। उसके बाद देखिए अगला आपका क्या आता है, अगला आपका आता है क्या पढ़ना है। अब मान लेते हैं क्या है कि यहां पर क्या पढ़ना है पहले सोचे। बिल्कुल जी हाँ दोस्तों, पढ़ना क्या है पहले ये तो आपको पता होना चाहिए ना, आपको पढ़ाई क्या करना है ये भी तो आपको पता होना चाहिए ना। कि आप ऐसे किताब खोलकर बैठ गए, पता चल रहा है कि आपको पता ही नहीं है कि पढ़ना क्या क्या है। नहीं, कहने का मतलब अगर मान लीजिए आप टारगेट लेते हैं मैथ्स पढ़ रहे हैं, तो मैथ्स पढ़ रहे हैं तो आप लोग डिसाइड कर ले कि मैथ्स में दो चैप्टर, दो चैप्टर कंप्लीट करना है, क्लियर। मान लेते हैं साइंस पढ़ रहे हैं, ठीक है, अगर आप साइंस पढ़ रहे हैं तो साइंस में मान लीजिए कि एक चैप्टर पूरा कंप्लीट करना है, तो टॉपिक तो होना चाहिए आपका पढ़ने के लिए कि आप वैसे आगे बैठ गए, पता चल रहा आप सोच ही रहे हैं कि पढ़ना क्या है, और इसी तरह आपका दिन कट रहा है और अभी तक यही नहीं पता चल रहा है कि आपको पढ़ाई क्या करना है। तो सेल्फ स्टडी ऐसे नहीं होता है। सेल्फ स्टडी करने के लिए आपको ये सेलेक्ट करना है कि आपको पढ़ना क्या क्या है और कैसे पढ़ना है। अब ऐसे में तो मान लीजिए कि आ गए पढ़ने के लिए, अब बिना डिसाइड किए हुए कि आज कौन सा चैप्टर, मान लीजिए कि आप हिंदी में कोई एक चैप्टर पढ़ रहे हैं, मानकर चलते हैं कि आप हिंदी में कोई एक चैप्टर पढ़ रहे हैं, तो ये चीज तो आपको पहले पता होना चाहिए ना कि आज हम हिंदी पढ़ेंगे, आज हम मैथ्स पढ़ेंगे एक चैप्टर, आज साइंस पढ़ेंगे, एसएसटी पढ़ेंगे।
समझ रहे ना? तो ये आपको जानना बहुत जरूरी है, नहीं तो फिर सेल्फ स्टडी करने के लिए आता है ना स्टूडेंट तो यही सबसे बड़ा गलती करता है, उसको मालूम ही नहीं होता है कि पढ़ना क्या क्या है। और जब आपको मालूम नहीं रहेगा कि आपको पढ़ना क्या है तो फिर आप लोग कैसे पढ़ाई करेंगे, तो फिर ऐसे में काम नहीं चलेगा, ठीक है। डिसाइड कर ले क्या क्या पढ़ना है सेल्फ स्टडी करने से पहले, ठीक है। अगला देखिए, अगला है स्टडी मटेरियल साथ रखें, बिल्कुल जरूरी है। स्टडी मटेरियल अगर साथ नहीं रखते हैं तो फिर कैसे होगा? सेल्फ स्टडी में तो खुद से पढ़ना होता है ना, तो खुद से पढ़ने के लिए आपको मटेरियल तो साथ रखना होगा। अगर मटेरियल साथ नहीं रखेंगे तो फिर कैसे होगा? अगर मान लीजिए सेल्फ स्टडी करने के लिए, मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल हम आपके सामने हैं, अब हम आ गए हैं यहाँ पर बताने के लिए, अब हमको यही नहीं मालूम है कि बताना क्या है, समझाना क्या है, तो फिर काम चलेगा नहीं। उसी तरह से सेल्फ स्टडी में होता है कि मटेरियल, स्टडी मटेरियल का मतलब होता है पठन सामग्री कह लीजिए, यानी कि पठन, पढ़ने वाला जो भी आपका सब्जेक्ट है पहले उसको साथ रख लें। अब ऐसा नहीं कि पढ़ने के लिए आए हैं, मैथ्स का बुक ही कहीं खो गया है, साइंस का बुक ही कहीं खो गया, तो पहले चलो साइंस का बुक खोज लेते हैं, पहले चलो मैथ्स का बुक खोज लेते हैं, तो फिर ऐसे में काम नहीं चलेगा, समझ रहे हैं ना। ये सेल्फ स्टडी नहीं हुआ, ये हुआ टाइम पास स्टडी, ठीक है, ये आपका हो गया टाइम पास स्टडी। इसके लिए आप कहीं दूसरी जगह जाइए और टाइम पास करिए। सेल्फ स्टडी के अंतर्गत ये सब नहीं आता है। सेल्फ स्टडी का मतलब होता है एकदम मोटा मोटी पढ़ना है, ठीक है। कहने का मतलब सेल्फ स्टडी मटेरियल का मतलब हो गया कि जैसे कि मान लीजिए आपके पास कोई नोट्स है, ठीक है, अब ये नोट्स जो है मान लीजिए कि साइंस का है, ये नोट्स जो है हम मानकर चलते हैं कि साइंस का है, तो साइंस का नोट्स है तो इसमें आपको पता होना चाहिए ना कि हम नोट्स में पहला चैप्टर कंप्लीट करेंगे, नहीं, अगर नोट्स ही नहीं है तो पढ़ेंगे क्या। इसलिए पढ़ने के लिए आप लोग पहले सारा चीज, मान लीजिए कि मेरे हिसाब से अगर आप लोग आते हैं मैथ्स थोड़ा आप लोगों का वीक होता है, तो अगर आप मैथ्स पढ़ रहे हैं, मैथ्स पढ़ रहे हैं तो मैथ्स में आप पढ़ेंगे तो उसके लिए आपका क्या होना चाहिए, बुक होना चाहिए, हाँ, कॉपी होना चाहिए, नहीं <clears throat> अगर आप नोट्स से पढ़ रहे हैं तो इसके लिए एक नोट्स भी होना चाहिए। तो कहने का मतलब ये हुआ कि ये सब चीज तो होना चाहिए ना, स्टडी मटेरियल हुआ ये सब, ये सारा चीज होना चाहिए, तो ये चीज जरूरी है, क्लियर। अगला देखिए, अगला आपका आ जाता है पढ़ाई शांत जगह पर करें। बिल्कुल दोस्तों, अब देखिए <clears throat> क्योंकि हमको ये नहीं मालूम है कि पढ़ना कब चाहिए, हम बता चुके हैं बहुत बार कि पढ़ाई अगर रात को करते हैं तो स्टूडेंट के लिए सबसे अच्छा समय होता है रात का समय, लेकिन आप अगर रात को नहीं पढ़ते हैं तो फिर ये आपके ऊपर है, आपको जब सही समय लगे तो आप लोग पढ़ सकते हैं। लेकिन जब सेल्फ स्टडी करते हैं, ध्यान दीजिएगा, जब आप सेल्फ स्टडी करते हैं तो सेल्फ स्टडी का मतलब ही होता है खुद से पढ़ना। क्या होता है? स्वयं, यानी स्वयं से पढ़ना। क्या? स्वयं से पढ़ाई करना, स्वयं से पढ़ना। अब मान लीजिए अगर आप खुद से पढ़ाई नहीं करते हैं, खुद से पढ़ाई नहीं करते हैं तो आपका सिलेबस भी समाप्त नहीं होगा, एकदम क्लियर बात है।
नहीं। तो अगर पढ़ाई करने के लिए आप आए हैं तो कहाँ बैठकर पढ़ना पसंद करेंगे? जहाँ बिल्कुल शांत जगह हो, बिल्कुल भी शोर शराबा ना हो। नहीं, Self Study करने के लिए आए हैं ना, पढ़ी हुई चीजों को आप लोग खुद से पढ़ने के लिए आए हैं, तो अब इसके लिए तो आपको शांत भी तो जगह होना चाहिए। जगह मायने रखता है, ऐसा नहीं है। अब अगर मान लीजिए आप अपने घर में ही हैं और बैठ गए पढ़ने के लिए, बगल से वो आ गया, अरे बाबू थोड़ा ये कर दो, अरे बाबू थोड़ा वो कर दो, और थोड़ा वहां जाओ, थोड़ा वहां जाओ, माइंड डिस्टर्ब हो जाता है। बार बार उठना बैठना उठना बैठना, इससे क्या होगा कि आपको लगेगा कि चलो हटाओ बाद में ही पढ़ लेते हैं, क्या पढ़ना भी जरूरी है, छोड़ो। माइंड जब शांत नहीं रहेगा, जगह शांत नहीं रहेगा, तो मजा नहीं आएगा पढ़ने में। इसलिए मेरे मित्र ध्यान रखिएगा कि पढ़ाई के लिए जगह बहुत मायने रखता है, समझ रहे हैं ना। अगर जगह आपको सही नहीं मिला तो फिर आप लोग नहीं पढ़ पाइएगा। इसके लिए आप सबसे अच्छा मेरी सलाह मानिए, रात का जो टाइम है इसको आप लोग सेलेक्ट कर लीजिए कि रात में पढ़ाई करना है, क्योंकि शांत जगह होता है। अगर दिन में शांत है तो आप किसी कमरे में जाइए, पानी का बोतल साथ, साथ रख लीजिए, स्टडी मटेरियल भी बगल में होना चाहिए, और गेट बंद कर लीजिए, अंदर में पढ़ाई कीजिए। बाहर क्या बोल रहा है लोग कि वो पढ़ता होगा नहीं पढ़ता होगा, कोई मतलब नहीं है, ठीक है। आप ईमानदारी अगर आपके अंदर है तो आप जरूर पढ़ाई करते होंगे, क्लियर है ना। तो जरूरी है शांत जगह, बहुत ही जरूरी है पढ़ाई के लिए, नहीं तो फिर समझते हैं ना, <clears throat> समझ रहे हैं ना, फिर प्रॉब्लम हो जाएगा। अगला देखिए, पढ़ाई का एक सेल्फ स्टडी करने के लिए आपके पास एक टाइम टेबल भी सेट करना होगा, ठीक है। आपको एक टाइम टेबल जो है आपको सेट करना ही होगा। कहिएगा गुरुजी टाइम टेबल आप बहुत बार बताए हैं, टाइम टेबल क्या होता है। टाइम टेबल देखिए इसलिए जरूरी होता है, बार बार हम इस चीज को रिपीट करते हैं कि अगर मान लीजिए आप सेल्फ स्टडी करने के लिए आए हैं, क्या करने के लिए आए हैं, आप आए हैं सेल्फ स्टडी करने के लिए, क्लियर ना। तो सेल्फ स्टडी में आप ये तो डिसाइड कर लीजिएगा कि पढ़ाई हमको ये करना है, क्लियर। अच्छी बात है, आपने ये डिसाइड कर लिया कि हमको ये चीज यानी कि मैथ्स ही पढ़ना है। तो अगर मैथ्स पढ़ना है तो क्या खोलकर फिर से बंद कर देना है? गलत। आप मैथ्स पढ़ रहे हैं तो आप मैथ्स पर कितना टाइम दे रहे हैं ये जरूरी है। टाइम टेबल वो नहीं होता है, टाइम टेबल का मतलब होता है आप मैथ्स पढ़ रहे हैं, सेल्फ स्टडी करने के लिए आए हैं, तो आज मेरा मान लीजिए लीनियर इक्वेशन है, रैखिक समीकरण है, या द्विघात बहुपद है, या एपी पढ़ रहे हैं, समांतर श्रेणी जिसको बोलते हैं, ट्रिग्नोमेट्री चैप्टर पढ़ रहे हैं, तो आप कितना देर पढ़ रहे हैं और क्या पढ़ रहे हैं ये जरूरी है। तो टाइम टेबल बनाना जरूरी है। एक टाइम टेबल अगर आप बना लेते हैं, इसी टाइम टेबल को आप लोग एग्जाम तक रेगुलर फॉलो कीजिए।
ज़्यादा बड़ा और भारी भरकम नहीं बनाना है, एक छोटा सा टाइम टेबल बनाना है मेरे मित्र, और ज़्यादा परेशान नहीं होना है। अगर आपको अभी लगता है कि ये टाइम टेबल छोटा है, तो आप इसे रेगुलर पढ़ाई करिएगा तो आपका सिलेबस ही छोटा हो जाएगा और आपका सिलेबस पूरा कवर भी हो जाएगा। इसलिए टाइम टेबल ज़्यादा बड़ा नहीं रखना है, एकदम छोटा मोटा, ठीक है, ज़्यादा बड़ा भारी भरकम नहीं बनाना है। टाइम टेबल इसलिए बनाना है कि कोई सब्जेक्ट हम पढ़ रहे हैं तो इस पर कितना समय दे रहे हैं, बात समझ रहे हैं ना। अब ऐसा नहीं कि हम पढ़ने के लिए बैठ गए, कुछ भी पढ़ रहे हैं, दस मिनट पढ़ लिए, सबसे बड़ा तो प्रॉब्लम है रील्स, इंस्टाग्राम, फिर मोबाइल ले लिए और सेकेंड भर का जो माइंड में आप लोग का बैठ गया है कि ये सेकेंड भर का रील्स बर्बाद तो कर ही देगा अगर आप लोग को इस चीज़ की आदत है तो। हम बार बार कहते हैं कि इस चीज़ से दूर हो जाइए, कोई फायदा होने वाला है नहीं, ठीक है। फालतू में आप लोग समय बर्बाद करते हैं, सही जगह पर बर्बाद नहीं करते हैं। अगला है आपका नोट्स खुद से बनाए। जी हाँ दोस्तों, नोट्स बनाना बहुत ही जरूरी है। अगर आप लोग खुद से नोट्स बनाते हैं तो इसका यह फायदा होगा कि आप चीज़ों को लिखेंगे, आप चीज़ों को रिपीट करेंगे, आप चीज़ों को लिखेंगे और आपको पता होना चाहिए लिखने से ना कोई भी चीज़ें जल्दी याद होती है, ये आप लोगों को पता होगा भली भांति। अगर नहीं पता है तो जान लीजिए। नोट्स बनाने का मतलब हुआ सेल्फ स्टडी में जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जो लाइन है, नहीं जो महत्वपूर्ण पॉइंट है, आप उस पॉइंट पर ज्यादा चर्चा करें, ठीक है, और उसको आप लोग खुद से लिखें। नोट्स यही इसलिए हम कहते हैं बनाने के लिए कि नोट्स जब आप लिखेंगे ना तो कुछ कुछ पॉइंट जो है आपके दिमाग में डायरेक्ट आ जाएगा, और डायरेक्ट आने के बाद क्या होगा कि आप चीज़ों को आराम से क्लियर कर पाएंगे, आराम से समझ जाएंगे। खुद से लिखिए, खुद से जो आपसे जैसे नोट्स बनता है वैसे ही बनाइए। हम ये नहीं कहें कि एकदम पूरा क्लियर बनाइए, आप नोट्स बना रहे हैं आप अपने अकॉर्डिंग बनाइए जो आपको सही लगता है, बस, और इसमें कुछ नहीं है। जरूरी है बनाना, चाहे वो मैथ्स का हो, साइंस का हो, कोई भी हो। लास्ट आपका आता है मन को एकाग्र करें। हालांकि आप लोग का मन तो एकाग्र रहता नहीं है, ये बात सही या गलत बताइएगा। मन आप लोगों का एकाग्र नहीं रहता है, इसी कारण से ना तो आप लोग रिवीजन कर पाते हैं। अगर रिवीजन कैसे करना चाहिए, करने का क्या सही तरीका है, अगर आप लोग इस पर वीडियो लेना चाहते हैं तो कमेंट कर दीजिएगा। ना ही आप लोगों को सेल्फ स्टडी करने में मन लगता है। ये बात उनको चुभता होगा जिनको ये बात सही लगता होगा, ठीक है, क्लियर ना। तो एकाग्र नहीं होता है। आपका दिमाग कहाँ है पता है? आपका दिमाग है रील्स पर, फेसबुक पर, इंस्टा पर, क्या बात है। यूट्यूब पर पढ़ाई नहीं देखना है, यूट्यूब पर पढ़ाई नहीं देखना है, यहां पर देखना है रील्स, चाहे वो फेसबुक का रील्स हो, चाहे वो इंस्टा का रील्स हो। रील्स देखना है, फनी वीडियो देखना है। भाई हम ये नहीं कहते हैं कि मत देखो, देखो, लेकिन इसका भी तो एक टाइम होना चाहिए ना। अब टाइम से पहले देख रहे हैं, अभी आप लोगों का एग्जाम नजदीक है और आप इंस्टा के रील, फेसबुक का रील, यूट्यूब का रील, रील तो सभी जगह है, तो आप इसमें लगे हैं तो आपका जो है ना दिमाग खराब हो जाएगा, समय बर्बाद हो गया, मतलब खुद को आप बर्बाद कर लिए, यही जान लीजिए, और कुछ नहीं है, ठीक है।
मन को शांत रखिए, पढ़ाई करना है तो पढ़ाई कीजिए, बर्बाद होना है तो बर्बाद हो जाइए अच्छे तरीके से, ठीक है ना। ये चुपचाप वाला काम नहीं की, कोई भी काम कीजिए तन मन धन लगा दीजिए, ठीक है, सारा चीज क्लियर हो जाएगा। ठीक, सेल्फ स्टडी कैसे करना चाहिए हम आपको सारा चीज बता दिए हैं, उम्मीद करते हैं आप लोग सारा चीज समझ गए होंगे। अब आपके पास जो समय है सितंबर से लेकर दिसंबर तक, मन लगाकर सेल्फ स्टडी इसी तरह से कीजिए जितना हम बताए हैं, ठीक है। देखिएगा आपका मार्क्स जो है ना 95 प्लस कर जाएगा, ये मेरा फुल गारंटी है। तो जो 10th और 12th के स्टूडेंट हैं और चैनल पर पहली बार आए हैं, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पर काफी इंपॉर्टेंट चीजें और एग्जाम से संबंधित सारी बातें आपको बताया जाता है। क्लियर ना? इस वीडियो को दबाकर अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।